हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही swadist gulab jamun.
Gulab jamun बहुत आसान तरीके से घर पे ही तैयार हो जाता है। पहले भी हमने gulab jamun का वीडियो बनाया था, लेकिन वो Bread का gulab jamun हमने बनाया था। अगर उसका वीडियो देखना है तो आप नीचे दिए हुए link पे क्लिक कीजिए। चलिए आज हम बनाएंगे मैदा और suji ka gulab jamun. ये gulab jamun banane के लिए देखिए हमें क्या चाहिए। हमने लिया है 50 ग्राम चीनी, मैदा 50 ग्राम, 5 चम्मच सूजी, सूजी में रवा, मिल्क पाउडर 50 ग्राम, आधा ग्लास दूध, बेकिंग पाउडर और 2 चम्मच घी। चलिए सबसे पहले हम gulab jamun banane के लिए चाशनी तैयार कर लेते हैं। पहले हम गैस ऑन करेंगे। इसमें हमें चाशनी बनाना है, वो बर्तन हम लेंगे, उसमें हम चीनी डालेंगे। जितना चीनी है उसका डबल पानी डालना होता है। आधा पानी और डालेंगे। इसमें हम इलायची पाउडर डाल देते हैं। इलायची को हमने कूट लिया था कि बाजार जैसा gulab jamun का टेस्ट आए। अगर 1 कटोरी चीनी है तो आप 2 कटोरी पानी डालिए, उसे चाशनी अच्छा बनेगा, जल्दी तैयार हो जाएगा। अब इसको उबलने देते हैं। जब तक हमारी चाशनी तैयार हो रही है तब तक हम gulab jamun का आटा तैयार कर लेते हैं। जिसमें हम आटा गूंथते हैं वो बर्तन लेंगे, मैदा डालेंगे, रवा डालेंगे। रवा हमें ज़्यादा नहीं लेना होता है, अगर ज़्यादा रवा और मैदा कम हो जाए तो gulab jamun फटने लग जाता है तेल में जाके। मिल्क पाउडर लेंगे, घी लेंगे, बहुत कम हमें बेकिंग पाउडर डालना है। सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें दूध डालेंगे। दूध हमें बहुत थोड़ा थोड़ा करके डालना है। नॉर्मल दूध है, ना ज़्यादा गर्म है ना ज़्यादा ठंडा है। दूध हम और डालेंगे।
जैसे हम रोटी का आटा गूंदते ना, उसी तरह हमें अच्छे से गूंदना है। आटा को अच्छे से मसल मसल के गूंदना है। थोड़ा हमें हार्ड लग रहा है आटा gulab jamun का, थोड़ा सा और दूध हम डालते हैं। चलिए इसमें थोड़ा सा हम इलायची पाउडर डाल देते हैं कि स्वाद और gulab jamun का अच्छा आएगा। अगर आटा आपका गिल्ला हो जाए तो आप इसमें मैदा भी थोड़ा और मिला के टाइट कर सकते हैं। आटे को अच्छे से मसलना है। चलिए बीच में हम चाशनी भी चेक कर लेते हैं कि बना है कि नहीं। चाशनी अभी तैयार नहीं हुआ है। चलिए आटा को हम और मसलते हैं। अभी सूजी के दाने हाथ में लग रहे हैं, अभी आटा हमारा तैयार नहीं हुआ है। इसमें थोड़ा और दूध डाल के अच्छे से हम मसल मसल के इसको तैयार करेंगे। जितना आप अच्छे से मसलेंगे, आटे को अच्छा बनाएंगे, उतना ही gulab jamun अच्छा बनेगा, फिर फटेगा नहीं तेल में जाके। इसी तरह हम अच्छे से मसलना है। देखिए आटा को हमें इसी तरह तैयार करना है। आटा को हमने काफ़ी मसल मसल के बनाया, इसमें एकदम रवा हाथ में लग नहीं रहा है, सॉफ्ट बन गया है gulab jamun का आटा। हमें इसी तरह आटे को तैयार करना है। चलिए अब चेक कर लेते हैं चाशनी हमारा तैयार हुआ है कि नहीं। देखिए चाशनी हमारा तैयार हो गया है। बस हमें चिपचिपी रखना है, ज़्यादा हमें इसमें तार नहीं बनाना है, नहीं तो gulab jamun डालने के बाद चाशनी gulab jamun में चाशनी नहीं जाएगा। अब गैस हम बंद कर देते हैं। अब हम आटा को छोटे छोटे gulab jamun का आकार दे देते हैं, छोटे छोटे बॉल बना लेते हैं। देखिए हमने छोटे छोटे ऐसे कटिंग कर लिए हैं। हमें एकदम छोटा छोटा ही बनाना है क्योंकि तेल में जाके और ये gulab jamun बड़ा हो जाएगा तलने के टाइम। जब चाशनी में डालेंगे तो और फूलेगा। हमें हल्के हल्के हाथों से बॉल की तरह इसे बनाना है, ज़्यादा हमें दबा के नहीं बनाना है।
देखिए इसी तरह हम सारे gulab jamun छोटे छोटे बना लेंगे, एकदम साफ साफ। देखिए हमें इसी तरह सारे gulab jamun बना के तैयार कर लेने हैं, छोटे छोटे बॉल की तरह। अब हम गैस ऑन करते हैं gulab jamun को तलने के लिए। अब कढ़ाई को गर्म होने देते हैं। ये हमारा गर्म हो गया। अब हम इसमें घी डालेंगे। अब गर्म होने देते हैं घी को। देखिए घी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है घी को, गैस को हमें स्लो ही रखना है। ज़्यादा फास्ट करेंगे तो तुरंत जाके अंदर फट जाएगा। अब फटाफट हम सब इसमें डाल देते हैं। अब हम gulab jamun को चम्मच की मदद से धीरे धीरे ऐसे पलटते रहेंगे। गैस को हमें स्लो रखना है, ज़्यादा फास्ट नहीं करना है, नहीं तो gulab jamun हमारा फट जाएगा। देखिए gulab jamun घी में जाके फूल रहा है। इसी तरह हम थोड़ा ब्राउन करेंगे, इसको चलाते रहेंगे सारे gulab jamun को। देखिए gulab jamun कितना अच्छा गोल्डन हो रहा है। इसी तरह हम सारे gulab jamun को अच्छे से गोल्डन करेंगे। थोड़ा थोड़ा फट भी जाए एक दो तो कोई बात नहीं, बाकी सारे सही gulab jamun है, एक दो फट जाता है। इसको और थोड़ा गोल्डन होने देते हैं। देखिए कितना बढ़िया gulab jamun का कलर आ गया है, गोल्डन कलर। अब हम इसको निकाल लेंगे। बहुत ही अच्छा gulab jamun हमारा बना हुआ है। अब हम इसे चाशनी में डाल देंगे। चाशनी हमारा हल्का गर्म है, एकदम ठंडा चाशनी करके हमें नहीं डालना है, नहीं तो gulab jamun में चाशनी नहीं जाएगा। अब इसको ढक देते हैं। इसी तरह हम सारे gulab jamun तैयार करके चाशनी में डालेंगे। gulab jamun बहुत जल्दी तैयार हो जाता है घर पे ही। देखिए हमने सारे gulab jamun बना के तैयार कर लिए। अब चाशनी में डाल देते हैं। अब हम थोड़ा गैस जला लेते हैं, इसमें अच्छे से उबाल देते हैं। इसको अच्छे से उबलने देते हैं कि चाशनी अच्छे से gulab jamun में चले जाए। थोड़ा उबाल आने देते हैं।
इसको बीच बीच में हम चलाते भी रहेंगे। देखिए कितना अच्छा gulab jamun बन के तैयार हो गया है एकदम से। अब हम किसी बर्तन में निकाल लेते हैं। आप आसान तरीके से घर पे ही gulab jamun बना के तैयार कर सकते हैं, वो भी बहुत कम टाइम में।
अगर आपको हमारी recipe अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन को ज़रूर दबाएं कि हमारी recipe आप तक पहुंचती रहे।